दोस्तों, आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको bank of Baroda related useful video आपको मिलते
नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं बैंक ऑफ बड़ौदा में अगर आपका अकाउंट है और आपको स्टेटमेंट की रिक्वायरमेंट है तो आप अपने कैसे मोबाइल बैंकिंग से स्टेटमेंट निकलवा सकते हो। अगर आपका ईमेल आईडी अकाउंट में ऐड है तो आप हर महीने स्टेटमेंट ऑटोमेटिक आपके मेल पे आज आ जाता है। तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं मोबाइल बैंकिंग से कैसे आप स्टेटमेंट निकाल सकते हो। तो सबसे पहले तो आप अपने मोबाइल बैंकिंग को ऑन कर लीजिए। जैसे ही आप अपने मोबाइल बैंकिंग को ऑन करते हैं, इसके इसके ऊपर एक सिंपल एक पासवर्ड डिमांड करता है, आप अपना पासवर्ड डाल दीजिए। लॉगिन पासवर्ड डालने के बाद कुछ आपके सामने इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा। आप दे, देख सकते हैं यहाँ पे बारह ऑप्शन है। इसमें आपको ए वाला जो ऑप्शन है रिक्वेस्ट सर्विस, इसके ऊपर आपको जाना है। सिंपल रिक्वेस्ट सर्विस पे आप जाओगे तो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन आप देख सकते हो account statement. Account statement पे आपको सिंपल एक क्लिक करना है। आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा है you can fetch statement of only three months और ninety days whichever is lower. मतलब आप तीन महीने का स्टेटमेंट निकाल सकते हो। अगर कोई महीना इकतीस सा महीना होता है, दो महीना, इसलिए उसमें नाइन्टी डे के अबो हो जाता है, इसलिए वो मंथ नहीं लेगा, आपको नाइन्टी डे करना पड़ेगा। उसमें statement will be sent to your email ID register, मतलब आपका मेल आईडी जो बैंक में रजिस्टर है उसके ऊपर आपको स्टेटमेंट भेज दिया जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो अकाउंट नंबर, अकाउंट नंबर में आपको कौन सा अकाउंट का स्टेटमेंट चाहिए वो आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पे मेरे चार पांच अकाउंट है, मैं एक अकाउंट सिलेक्ट कर लेता हूँ, ये फर्स्ट वाला सेविंग अकाउंट। कौन सी तारीख से कौन सी तारीख तक आपको स्टेटमेंट निकालना है वो डेट यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो। अगर आपको साल सिलेक्ट करना है, मानो कि 2019 का, तो यहाँ से आप साल भी सिलेक्ट कर सकते हो। मैं पिछले तीन महीने का स्टेटमेंट निकालने वाला हूँ, ये फर्स्ट अगस्त से आज तक का, मतलब इकतीस अक्टूबर तक। आप देख सकते हो इसमें 90 डे के अबो हो जाएगा, इसलिए मैं भी ये नहीं लेगा। मैक्सिमम थ्री मंथ अलाउ, आप देख सकते हो यहाँ पे आपको दो दिन कम करना पड़ेगा। मैं 28 तारीख तक का ले लेता हूँ इसमें। आप देख सकते हो सक्सेसफुल रिक्वेस्ट हो गया है, आपका स्टेटमेंट आपके मेल आईडी पर भेज दिया गया है। काफ़ी सिंपल और इजी प्रोसेस है। आपको अगर बैंक में कोई लोन के रिगार्डिंग एक साल का स्टेटमेंट देना है तो आप ऐसे तीन तीन महीने करके स्टेटमेंट निकाल सकते हो। पीडीएफ जनरेट पीडीएफ फाइल होगी, वो खोलने के लिए एक पासवर्ड रिक्वायरमेंट हो गया, वो पासवर्ड आप यहाँ से माय अकाउंट से ले सकते हो। माय अकाउंट में पहले तो आप चले जाइए और जिस भी आपका जो अकाउंट है उसमें व्यू में यहाँ पे क्लिक कर दीजिए और एकदम नीचे आ जाइए। यहाँ पे आप देख सकते हो आपके अकाउंट का कस्टमर आईडी यहाँ पे लिखा हुआ है। कस्टमर आईडी आप नोट कर लीजिए ताकि आपको स्टेटमेंट निकालने में काफ़ी आसानी हो। चलो अब देखते हैं स्टेटमेंट मेल से कैसे डाउनलोड करें और व्हाट्सअप भी कर सकते हैं आप स्टेटमेंट।
हमने जो मोबाइल बैंकिंग से स्टेटमेंट निकाला था वो हमारे मेल पे आ गया होगा। हम देखते हैं, पहले तो मेल ओपन कर लेते हैं। जैसे आप मेल ओपन करते हो तो आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा। आप देख सकते हो यहाँ पे स्टेटमेंट आ गया है। आप सिंपल एक क्लिक कर दीजिए।
क्लिक करने के बाद एकदम आप नीचे चले जाइए, यहाँ पे आप देख सकते हो पीडीएफ फाइल है, वो फाइल आप डाउनलोड कर लीजिए। जैसे आप डाउनलोड करते हो तो ऑटोमेटिक आपके सामने कुछ इस टाइप का पीडीएफ फाइल शो हो जाएगा। पीडीएफ डाउनलोड होने के बाद आपको सिंपल उसको ओपन कर लेना है। पीडीएफ आप ओपन करते हो तो आपसे एक पासवर्ड डिमांड करता है। पासवर्ड में आप अपना कस्टमर आईडी डाल दीजिए, जो हमने मोबाइल बैंकिंग में देखा था वो कस्टमर आईडी आप डाल दीजिए। कस्टमर आईडी जनरली जो आपकी पासबुक होती है उसके फर्स्ट पेज पे भी प्रिंट होता है। यहाँ पे कस्टमर आईडी के डालने के बाद आप ओपन कर दीजिए। आप ये फाइल को अपने व्हाट्सअप भी कर सकते हो। तो चलो दोस्तों, मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और धन्यवाद।